Hello friend, welcome to online free study. स्वागत है आपका Online free Study में। तो फ्रेंड डेली सुबह सुबह हम 11 ए एम पर आप लोगों के लिए क्लास लेके आते हैं, ठीक है। मैं डेली जो है 11 ए एम पर आपके लिए मैथ की क्लास लेके आया हूँ, लेकिन आज जो है मैं क्लास जो है आपको लेके आया हूँ जीके की, ओके। और जीके की क्लास जो है अब आती रहेंगी आप लोगों के लिए। इससे पहले ही मैंने जीके की आप क्लास करवाई, आप लोगों के लिए previous year question करवाए जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। previous year question मैं डेली जो है आपको एक से दो वीडियो लेकर आ रहा हूँ और आपको फोर्टी क्वेश्चन जो है क्वेश्चन करा रहा हूँ जो कि मैथ के हैं, ओके। डेली बेसिस पे इसकी सारी पीडीएफ वगैरह जो है आपको telegram Group पे मिल जाएंगी। telegram Group वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ पर भी telegram Group मैंने आपको यहाँ पर दे रखा है Online free Study के नाम से, इसे भी आकर ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, ओके। चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को, करते जाना है आपको कमेंट, ओके, क्वेश्चन आपको कमेंट करते जाना है, ओके। और देखिए ये लाइव क्लास नहीं है, हालांकि अभी मैं लाइव क्लास भी बनाऊँगा आप लोगों के लिए, लेकिन आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा अगर लाइव क्लास आप चाहते हैं तो बिल्कुल आप लोगों के लिए मुझे जो है कमेंट करना पड़ेगा कि कमेंट करिएगा मुझे, ओके, कि भैया कमेंट में आप बताइएगा मुझे कि इस प्रकार की क्लास आपको लाइव चाहिए तो बिल्कुल कमेंट करेंगे। चलिए क्वेश्चन है आपको मध्य प्रदेश का एकीकरण किस वर्ष किया गया था, ओके। एकीकरण से मतलब है जो मध्य प्रदेश है वो कब बना था, ओके। पहले मध्य प्रदेश का नाम मध्य प्रदेश ना हुआ, ओके, हुआ ना नहीं करता था, ओके, मध्य भारत हम इसे बोलते थे और जो हृदय प्रदेश इसे बोला जाता था, तो जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू ने इसे जो है नाम दिया, मध्य प्रदेश का नाम दिया इसे। और ये इसका गठन हुआ 1 नवंबर 1956 को, ओके। इससे पहले जो है हमारी राजधानी जो है नागपुर हुआ करती थी, ओके। और अगर उसके बाद अगर बात करें हमारा जो आ, शीतकालीन राजधानी भी होती थी, ग्रीष्मकालीन राजधानी होती थी, ग्वालियर भोपाल भी होती थी, तो राजधानी हमारी चेंज होती रही। उसके बाद 1956 के बाद हमारी एक ही राजधानी हो गई जो कि भोपाल हो गई थी, ओके। तो इसका आंसर होगा क्या होगा, भोपाल का आपका जो 1956 आपके ऑप्शन आएगा, 1 नवंबर 1956 को हमारा ये एकीकरण हुआ। और अगर हम विभाजन की बात करें, हमारा जो विभाजन हुआ था यानी कि मध्य प्रदेश का विभाजन हुआ था वो 1 नवंबर, ओके, सन 2000 को ये विभाजन हुआ था। और इसके बाद से ही हम जो है आ, नंबर दूसरे पहुंच गए थे क्षेत्रफल की स्थिति में कि पहले हम इससे पहले अगर बात करें आप आ, 2000 से पहले तो मध्य प्रदेश का जो क्षेत्रफल था सबसे ज़्यादा था, यानी सबसे बड़ा था क्षेत्रफल के हिसाब से, और अब जो है वो दूसरे नंबर पे आ गया, पहले नंबर पर राजस्थान अब आ चुका है, ओके। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में कितने संभाग हैं। क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में कितने संभाग हैं, ओके। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, तो संभाग कितने हैं, 10 संभाग ऑप्शन आएगा आपका, डी is correct answer. अगर आप डिटेल वीडियो चाहते हैं आप कमेंट करेंगे मुझे क्या डिटेल वीडियो चाहते हैं, संभाग अगर जैसे 10 बता रहा हूँ तो 10 हो गए, 10 संभाग मैं आपको बता दूंगा, तो एक कमेंट करके बताइएगा मुझे कि इस प्रकार की वीडियो भी चाहते हैं। ये एक क्विक क्विक वीडियो है आप लोगों के लिए, क्विक रिव्यू है एमपी का। क्वेश्चन है जनसंख्या की दृष्टि में देश में मध्य प्रदेश का स्थान कौन सा है। जनसंख्या की दृष्टि में अगर हम देखा जाए तो हमारा जो सबसे पहले नंबर पे है वो उत्तर प्रदेश आता है। ओके, घनी आबादी वाला शहर की बात करें, देश का अगर बात करें तो वो आपका महाराष्ट्र आता है। ओके, अगर आपका मध्य प्रदेश की बात करें घनी आबादी वाला तो वो भोपाल आता है। और यहाँ पर आपसे पूछा है जनसंख्या दृष्टि में भारत का सॉरी आपका प्रदेश का स्थान जो है कौन सा है, तो जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा। प्रदेश का स्थान जो होगा वह आएगा छठा। ओके, कौन सा आएगा? छठा आएगा यहाँ पर। ओके, जनसंख्या की दृष्टि से की बात कर रहे हैं हम, तो यहाँ पर जो है हमारा तीसरा ऑप्शन आएगा, यानी बी आएगा, छठा हमारा स्थान है जनसंख्या में। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? बहुत ही सिंपल, राजकीय वृक्ष क्या है? अगर हम बात करें हमारा जो हमारा जो राजकीय चिन्ह है, ओके, राजकीय चिन्ह है, राजकीय चिन्ह में इस प्रकार का गेहूं और धान की बालियां यहाँ पर हैं। ओके, और एक वृक्ष बना हुआ है। ओके, वृक्ष बना हुआ है, यहाँ पर एक वृक्ष बना हुआ है इस प्रकार की, यहाँ पर जो एबलम है, ओके, शेर का जो एबलम होता है वो यहाँ पर है। ओके, इस प्रकार का बना हुआ है वहाँ की। आपको यहाँ पर बताना है जो वृक्ष है वो क्या है। चलिए कमेंट करेंगे, क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, आंसर दीजिएगा। तो ये बरगद का वृक्ष है, ऑप्शन आएगा बनियान, यानी कि ऑप्शन आएगा यहाँ पर, ओके, बरगद का पेड़। ओके, अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का राजकीय पशु क्या है? राजकीय पशु आपसे पूछ लिया जाएगा क्वेश्चन, एक ना एक आपका एग्जाम में यहीं से आने वाला है। कमेंट कर देंगे राजकीय पशु क्या है। ओके, चलिए कमेंट करेंगे इस क्वेश्चन का, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ओके, और ये जो है अगर हम बात करें इसका सबसे पहला जो है वन, वन अगर हम बात करें उद्यान की बात करें तो पहला जो है एक चिन्ह भी यही था, तो ये बारहसिंगा होगा। यहाँ पर आंसर आएगा बारहसिंगा जी करेक्ट आंसर। क्या आएगा? बारहसिंगा। ओके, अगला क्वेश्चन मध्य प्रदेश का राजकीय दिवस कब मनाया था? बहुत ही simple, very easy question. Okay, comment कर दीजिएगा अगर नहीं आ रहा है तो बिल्कुल आपका जो आंसर आएगा वो आएगा एक नवंबर। Option number one is the correct answer. Okay, चलिए अगला क्वेश्चन मध्य प्रदेश में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? ओके, तो लोकसभा सदस्यों की संख्या हमारे पास कितनी? उनतीस है, ट्वेंटी नाइन है, ऑप्शन आएगा सी। ओके, तो ये सारी चीज़ मैं आपको लगाते जा रहा हूँ, कमेंट करते रहिएगा मुझे। क्वेश्चन नंबर एट है आपके पास, मध्य प्रदेश में राज्यसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? ओके, तो देखिए लोकसभा की उनतीस है, तो राज्यसभा की कितनी होनी चाहिए, कमेंट कर देंगे। ओके, राज्यसभा की हमारे पास जो है वह संख्या है, राज्यसभा सदस्यों की संख्या है ग्यारह। क्या है? ग्यारह आएगा, ऑप्शन आएगा B is the correct answer. Madhya Pradesh में विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? ऑप्शन आएगा आपका बी दो सौ तीस। कितनी है विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? दो सौ तीस है, ऑप्शन आएगा आपका बी आएगा। अगला क्वेश्चन मध्य प्रदेश की राजधानी, वेरी इजी क्वेश्चन, भोपाल है। ओके, क्या होगी? भोपाल होगी, ऑप्शन आएगा B is the correct answer. Madhya Pradesh में जिला पंचायत की संख्या कितनी? अब ये क्वेश्चन थोड़े से टफ होते जाएंगे, तो जिला पंचायतों की संख्या कितनी है जल्दी से कमेंट कर देंगे मुझे। तो यहाँ पर जिला पंचायतों की संख्या होगी पचास। ओके, क्या आएगा? पचास आएगा, फिफ्टी आएगा। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में विकास खंडों की संख्या कितनी है? विकास खंडों की संख्या ऑप्शन ट्वेल्व है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ऑप्शन क्या आएगा? विकास खंडों की संख्या जो है हमारे यहाँ पर वो होगी तीन सौ तेरह। कितनी होगी? तीन सौ तेरह, ऑप्शन आएगा डी इज करेक्ट आंसर. अगला क्वेश्चन मध्य प्रदेश में प्रशासनिक हो, ओके, प्रशा-, मध्य प्रदेश से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा था? क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, पहला समाचार पत्र कौन सा था? कमेंट करेंगे, आंसर देंगे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्क्रीन पर आंसर दीजिएगा। इसका नाम था साप्ताहिक, ओके, साप्ताहिक समाचार पत्र, जो कि ग्वालियर से के होता, प्रकाशित होता, ग्वालियर से ग्वालियर अखबार, ओके। उसके बाद इंदौर से यही होने लगा था, याद रखेंगे यही पेपर जो है इंदौर से भी जो है प्रकाशित होने लगा था, लेकिन बाकी देखा जाए तो ग्वालियर अखबार से कहा जाता था, ओके। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, ओके, फोर्टीन का यहाँ पर देखेंगे, मध्य प्रदेश योजना मंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? मध्य प्रदेश योजना मंडल के जो है पहले अध्यक्ष कौन रहे, कमेंट कर दीजिएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ऑप्शन आएगा प्रकाश चंद्र सेठी। क्या आएगा? प्रकाश चंद्र सेठी, ये मध्य प्रदेश योजना आयोग के पहले अध्यक्ष होंगे, ओके, योजना मंडल के, सॉरी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश योजना मंडल का पदेन अध्यक्ष कौन था? पदेन अध्यक्ष कौन था? फिफ्टीन नंबर वाला क्वेश्चन। तो पदेन अध्यक्ष कौन था? तो उस टाइम के मुख्यमंत्री, ऑप्शन आएगा A is the correct answer, okay, क्या आएगा? A is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सीमा का अधिकांश भाग किस राज्य से मिलता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सीमा का जो राज्य है सबसे ज़्यादा जो है किससे छूता है? कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, आंसर दीजिएगा, कमेंट करेंगे, इसका आंसर आएगा, ऑप्शन आएगा D, Uttar Pradesh is the correct answer. क्या आएगा? उत्तर प्रदेश हमारे पास सबसे ज़्यादा आएगा, ऑप्शन आएगा D is the correct answer, okay. चलें आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के बाद हमारा आएगा सेवनटीन। मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्र आ, कुछ कुल क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत है? कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत है? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, आंसर दीजिएगा। तो सेवनटीन का आएगा, क्या आएगा? कमेंट कर दीजिएगा। सेवनटीन का आएगा आपका, कमेंट कर दीजिएगा मुझे। सेवनटीन का आंसर जो आएगा nineteen, okay sorry nine point three seven, okay three seven, nine point three seven percent हमारा जो है मध्य प्रदेश है हमारे भारत के प्रतिशत के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन है, देश के पांच राज्यों से मध्य प्रदेश की सीमा मिलती है, ओके, बताइए निम्न में से किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश को नहीं छूती है? ओके, उत्तर प्रदेश की अभी मैंने बताया बिल्कुल छूती है, गुजरात है इसमें, ओके, आपका गुजरात बिल्कुल छूता है, और आपका पश्चिम बंगाल और राजस्थान, देखिए ये तो छूते ही होते हैं भाई। मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ था, छत्तीसगढ़ आएगा ही आएगा, ओके। उत्तर प्रदेश से लगती है सीमा, ठीक है, गुजरात से लगती है सीमा, ओके, आपके राजस्थान से लगती है सीमा, ओके। तो यहाँ पर जो हमारा नहीं आएगा वो आएगा पश्चिम बंगाल, तो क्या आएगा हमारा आंसर? पश्चिम बंगाल, ओके। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में विद्युत उत्पादन कब से प्रारंभ हुआ? सिंगरौली को मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कहते हैं, तो सिंगरौली में सबसे पहला जो है ऊर्जा का उत्पादन हुआ, तो कमेंट कर देंगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हमारे पास है, इसका आंसर आएगा उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, देखिए सबसे पहले अगर बात करें तो उन्नीस सौ पाँच में आएगा, ओके, क्या आएगा? ऑप्शन नंबर बी आएगा। 1905 में जो है ऊर्जा जो है इधर से उत्पादित हुई, याद रखें 1905 आएगा, ऑप्शन आएगा यहाँ पर B is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के लिए सर्वप्रथम विद्युत योजना निम्न में से किसने बनाई थी? विद्युत योजना जो है मध्य प्रदेश के लिए सबसे पहले इनमें से किस व्यक्ति के द्वारा बनाई गई? तो आंसर आएगा हेनरी हावर्ड के द्वारा। किसके द्वारा? हेनरी हावर्ड के द्वारा। ऑप्शन आएगा C is the correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल की दृष्टि से मैंने अभी भी कुछ देर के पहले ही बताया है, पहले स्थान पर है आपका राजस्थान, दूसरे स्थान पर है हमारा मध्य प्रदेश। तो आंसर आएगा option number B, Madhya Pradesh का स्थान दूसरा है। अगला क्वेश्चन, विद्युत अनुसंधान केंद्र कहाँ है? विद्युत अनुसंधान केंद्र कहाँ है? और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, विद्युत अनुसंधान केंद्र मध्य प्रदेश का कहाँ पर है? तो ये अनुसंधान है, अगर यहाँ पर सिंगरौली आता तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन आता, वो विद्युत राजधानी है। विद्युत अनुसंधान केंद्र जो होगा वह भोपाल में होगा। ऑप्शन आएगा आपका बाईस का B is the correct answer. क्या आएगा? बाईस का ऑप्शन आएगा B is the correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक निर्भरता किस ऊर्जा साधन पर है? क्वेश्चन नंबर 23, किस ऊर्जा साधन पर हम निर्भर हैं? कमेंट कर देंगे, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा। तो आंसर आएगा 23 का ताप विद्युत। ओके, क्या है? ताप विद्युत जो है ऊर्जा पर जो है लगभग हमारा अगर देखा जाए तो हमारे भारत जो है अभी इस पर ही निर्भर है, ताप विद्युत पर। ओके, बाकी जो है थोड़ी बहुत जो है जल विद्युत पर भी हम जो है जल विद्युत पर भी बहुत सारी जो है चीज़ें होती हैं। ओके, आणविक विद्युत सबसे कम होती है, बाकी सौर ऊर्जा में भी हम जो है बहुत ज़्यादा आगे निकल गए हैं। ओके, सागर में जो है एशिया का सबसे बड़ा जो है क्या लगा हुआ है, एक सोलर प्लांट लगा हुआ है। ओके, अगला क्वेश्चन, राजघाट बृहत विद्युत परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? राजघाट में जो विद्युत परियोजना है वो बतानी है आपको किस जो है नदी पर बनाई गई है। क्वेश्चन नंबर 24 आपकी स्क्रीन पर आंसर देंगे, कमेंट करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पर। तो इसका आंसर आएगा बेतवा नदी पर। किस पर? बेतवा नदी पर। ओके, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बेतवा नदी पर। ओके, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य पर जल विद्युत उत्पन्न नहीं किया जाता है? किन ओके किन किस स्थान पर, सॉरी राज्य नहीं, किस स्थान पर जो विद्युत उत्पन्न नहीं किया जाता है? कमेंट कर देंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन 25 है, आंसर दीजिएगा। कहाँ पर जो है विद्युत का उत्पादन नहीं होता? ओके, तो यहाँ पर देखिए पेंच, बिल्कुल यहाँ पर विद्युत का उत्पादन उत्पादन होता है। ओके, पेंच राष्ट्रीय उद्यान या पेंच जो है यहाँ पर जो है विद्युत का उत्पादन होता है। ओके, आपका गांधी सागर पे होता है, जवाहर सागर पे होता है, लेकिन नेपाल ओके नेपाल नगर में ये नहीं होता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा one is the correct answer. अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे अधिक विद्युत ओके अधिक विश्वविद्यालय किस प्रदेश में है? सबसे ज़्यादा विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटियाँ कहाँ पर हैं? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, very very important question screen पर है, तो आंसर दीजिएगा, ऑप्शन आएगा आपका B is the correct answer, Uttar Pradesh is the correct answer. क्या आएगा? उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा जो है जन, आपकी जनसंख्या है, सबसे बड़ा अगर बात करें जो है यहाँ पर, जहाँ पर उत्तर प्रदेश ही होगा। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की किस जनजाति में घोटुल, घोटुल प्रथा पाई जाती है? घोटुल प्रथा जो है किस जनजाति में पाई जाती है? कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 27 है, आंसर दीजिएगा। 27 का आंसर आएगा मुड़िया। ओके, यह है मुड़िया जनजाति। क्या आएगा? मुड़िया जनजाति में जो है घोटुल जो है घोटुल प्रथा पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर अगला, मध्य प्रदेश के बीच से गुजरने वाली कर्क रेखा किन किस नदी के समांतर होकर गुजरती है? बहुत ही अच्छा प्यारा सा क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा। 14 यानी 14 राज्यों के 14 जिलों से निकलती है। ओके, तो आंसर कमेंट कर देंगे। मध्य प्रदेश के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और उज्जैन के तो बिल्कुल बीचों बीच से ये निकलती है, कमेंट कर देंगे। क्वेश्चन नंबर 28 है, कर्क रेखा का आपका क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 28, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा किस नदी के समानांतर चलती है? तो यह चलती है नर्मदा नदी के समानांतर। क्या चलेगी? नर्मदा नदी के समानांतर। और नेमावर जो, नेमावर जो आता है वहाँ पर बिल्कुल एक समान जो है ये हो जाती है, यानी कि नाभि कुंड जो नर्मदा का है देवास में जो मिलता है। ओके, अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का सर्वप्रथम पूर्ण साक्षरता जिला कौन सा है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ओके, सर्वाधिक जो है अगर हम बात करें यहाँ पर जो है पूछा गया सर्वाधिक जो है साक्षरता वाला जो जिला है वो कौन सा है? क्वेश्चन में 29 है, तो सर्वाधिक जो साक्षरता वाला जिला है, जल्दी कमेंट कर दें। क्वेश्चन नंबर 29 है। ओके, तो ये 29 में जो सर्वाधिक अगर बात करें तो यहाँ पर जो है देखिए कन्फ्यूजन अगर हम बात करें यहाँ पर जो है ऑप्शन आएगा, क्या आएगा? ये आएगा ऑप्शन आएगा इंदौर। देखिए सर्वाधिक में ऑप्शन इंदौर है और जबलपुर है, इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है। इसके आंकड़े जो अगर बात करें 2023 के जो आंकड़े हैं वो नहीं आए हैं। अगर 2023 के आंकड़े की बात करें तो वो आएगा ऑप्शन इंदौर, अगर उसकी 2011 की बात करें तो जबलपुर होगा। ओके, यहाँ पर थोड़ा सा इसमें अगर आपका पूछा जाए, अगर ऐसा ही क्वेश्चन आए तो आप जबलपुर लगाएंगे, अगर 2023 लिख कर आता है तो आप 2011 की जनगणना के लिख कर आता है तो जबलपुर लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस नगर से होकर कर्क रेखा गुजरती है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस नगर से होकर जो है कर्क रेखा निकलती है? क्वेश्चन नंबर आपका 30 है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ओके, आपका उज्जैन के पास में अगर बात करें तो बहुत ही उज्जैन के पास थोड़ा सा दूर जाकर बात करेंगे तो भोपाल ही पड़ता है, तो आंसर आएगा Bhopal is the correct answer, option number 1 is the correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके उत्पादन में मध्य प्रदेश का स्थान सबसे पहला है? ओके, प्रथम नहीं है, देश में प्रथम नहीं है, यानी कि इसमें से कौन सा प्रथम नहीं है? तो कमेंट करेंगे, सारे प्रथम है, तीन प्रथम है, बाकी एक प्रथम नहीं है। तो ऑप्शन यहाँ पर देखिए, पहले तो देखिए सोयाबीन स्टेट हमें कहा जाता है, क्या कहा जाता है? सोयाबीन स्टेट हमें कहा जाता है, यानी कि हम सोयाबीन जो है यहाँ पर सबसे प्रोडक्ट कर, हमें मतलब खेती होती है इसकी। अगर हम बात करें दलहन में भी हम जो है बहुत आगे हैं। ओके, मध्य प्रदेश हमारा दलहन में भी आगे है। चना हमारे यहाँ पर होता है, ओके, चना होता है, लेकिन हमारे पास कपास नहीं होती है। ओके, कपास नहीं होती हमारे यहाँ पर, ये ठंडे प्रदेशों में मैक्सिमम होती है कपास, तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी आएगा, ये हमारे यहाँ पर नहीं होती है। अगला क्वेश्चन, फासिल राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के किस जिले में जिले में फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान जो है हमारे मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो यह जो है मंडला में है। ओके, कहाँ पर है? मंडला में है। क्वेश्चन नंबर 32 ऑप्शन आएगा is the correct answer. Okay, question number 33 हमारे पास, मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा चंबल नदी द्वारा बनती है। उत्तरी सीमा किसके द्वारा बनती है? चंबल के द्वारा बनती है। इस प्रदेश की दक्षिणी सीमा किस नदी से बनती है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। उत्तरी सीमा जो है चंबल से बनती है और चंबल जो है आपका यमुना में जाकर जो है मिल जाती है। अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तरी यानी कि ये उत्तरी उत्तरी तो मिल गई यहाँ पर, ओके, आपके दक्षिणी पूछनी चाह रहा है तो यहाँ पर बताना है, कमेंट करना है, यहाँ से आपको बताना है ये नर्मदा निकल जाती है अनूपपुर से, और आपको ऐसी कौन सी नदी है जो इसकी दक्षिणी सीमा बनाती है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 33 स्क्रीन पर है, तो यहाँ पर आएगा गोदावरी। गोदावरी नदी जो है वो निकलती है त्र्यंबकेश्वर से। ओके, त्र्यंबकेश्वर से निकलते हुए हमारी जो है महाराष्ट्र से निकलती हुई छत्तीसगढ़ में आती है, छत्तीसगढ़ से होते हुए ये जो है छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बीच में जो है आ, सीमा बनाती हुई चली जाती है। ओके, और यहाँ पर सबसे बड़ा बांध है हीराकुंड बांध उड़ीसा में, याद रखेंगे। यह जो नदी होगी गोदावरी महाराष्ट्र से निकलकर छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ से निकलकर आपका उड़ीसा में जाती है और यहाँ पर जो है बंगाल खाड़ी में गिर जाती है। क्वेश्चन नंबर 33 का ऑप्शन जो आएगा क्या आएगा? डी आएगा, Godavari is the correct answer. Okay, और आपको पता है नासिक में जो त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी है वहाँ पर जो है क्या होता है, कुंभ का मेला भी लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 34 है, मध्य प्रदेश के भोपाल जिले के किस गांव को पूर्णतः सौर ऊर्जा सौर ऊर्जा पर आधारित बनाया गया है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 है, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा कुस्त ओके कुछ कुस्तुब क्या है यहाँ पर कस्तूरबा, कस्तूरबा सॉरी कस्तूरबा ग्राम यहाँ पर आएगा, ऑप्शन आएगा यहाँ पर बी आएगा, कस्तूरबा ग्राम या कस्तूरबा गांव। क्वेश्चन नंबर 35 हमारे पास है, मध्य प्रदेश के एकमात्र जिले किस जिले में अफीम का उत्पादन होता है? बहुत अच्छे, एकमात्र जिले में अफीम का उत्पादन होता है। क्वेश्चन नंबर 35, तो यह होगा मंदसौर। क्या होगा? मंदसौर एकमात्र ऐसा जो है जिला है यहाँ पर अफीम का उत्पादन होता है। मध्य प्रदेश का राज्य राज्य वृक्ष बरगद है और राज्य पक्षी दूधराज है। मध्य प्रदेश का राज्य के पशु कौन सा है? कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 36 है, राज्य पशु आपको बताना है, तो राजकीय पशु हमारा होगा बारहसिंगा, जो कि मैंने आपको बताया था, ऑप्शन आएगा barasingha is the correct answer. Okay, Madhya Pradesh के किस दुर्ग को भारत का जिब्राल्टर की संज्ञा दी गई है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 37 है, जिब्राल्टर किसे कहा गया है? ओके, गोपांचल पर्वत पर यह बना हुआ है, कमेंट करिएगा। ओके, और यहाँ पर गुजरी महल भी यहाँ पर है, बहुत बार पूछा जाता है, यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, इससे और राजपूतों से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कमेंट कर देंगे। गोपांचल पर्वत पर स्थित जो हमारा किला होगा वह होगा ग्वालियर का किला। ऑप्शन आएगा यहाँ पर A is the correct answer. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में पांचवा राज्य व्यवस्था का कौन सा ढांचा अपनाया गया है? पांचवी राज्य व्यवस्था का, पंचायती राज्य व्यवस्था का कौन सा जो है ढांचा आज है, पांचवी नहीं सॉरी पंचायत राज्य का पूछा है, कौन सा ढांचा यहाँ पर अपनाया गया है। क्वेश्चन में थर्टी एट है, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा तृतीय, यानी कि तीन स्तरीय जो है पंचायती राज्य का जो है यहाँ पर ढांचा अपनाया गया। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उत्सव प्रतिवर्ष नई दिल्ली में आयोजित किया जाता है, इसका आयोजन किस वर्ष शुरू हुआ था? कमेंट करेंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन में थर्टी नाइन है, ओके, याद रखेंगे। और यहाँ पर जो समारोह होता है उत्सव होता है मध्य प्रदेश, वो दिल्ली में होता है, नई दिल्ली में होता है। लेकिन एक और समारोह होता है, ओके, संगीत समारोह होता है, वो आपको भी अभी कुछ देर पहले ही ओके, मतलब कुछ अभी इसी वीडियो में तो पता नहीं मेरे को आगे होगा क्वेश्चन, लेकिन आगे मैं इस क्वेश्चन को जरूर लेके आऊँगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्वालियर से रिलेटेड है, तानसेन का मकबरा वहाँ पर है, तानसेन का जो समारोह होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, आंसर दीजिएगा, कमेंट करेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर होगा क्या होगा, ऑप्शन आएगा हमारा बी, ओके। तो 1981 में ये स्टार्ट हुआ था, नई दिल्ली में से मनाया था मध्य प्रदेश, ओके, मध्य प्रदेश जो समारोह होता है, ओके। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस नगर को मध्य भारत की मुंबई, मध्य भारत की मुंबई की संज्ञा दी गई है? यानी कि वो मुंबई के जैसे ही काम करता है, मुंबई के जैसे यहाँ पर उद्योग की चीज़ें होती हैं, सारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। कमेंट करें। क्वेश्चन फोर्टी है, यह बहुत ही प्रोडक्टिबल क्वेश्चन है। जैसे कि आपको पता है सबसे समृद्ध सिटी हमारी जो है तो यह है इसे मुंबई कहा जाता है, यह इंदौर होगा, ऑप्शन आएगा मध्य प्रदेश का इंदौर मुंबई कहलाता है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में बालाघाट का मला मलाजखंड क्षेत्र किस खनिज का उत्पादन करता है? मलाजखंड जो है क्षेत्र किस खनिज का उत्पादन करता है? क्वेश्चन 41 है, तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा option C manganese. Okay, option C manganese is the correct answer. क्या आएगा? Manganese is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस स्थान में जैन धर्मावली, ओके, धर्म धर्मावली, सॉरी क्या लिखा, धर्मावलंबियों, ओके, का तीर्थ वान बाबनागंज, बावना गजा स्थित है। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है हिंदी पढ़ना, sorry sorry for that. Okay, question number forty two है, आंसर दीजिएगा, कमेंट करेंगे। इसका ऑप्शन आएगा बड़वानी में। क्या है ये जो है, जो तीर्थ है वो है बड़वानी में। ओके, बाव, ओके, बावन गजा, बावन गजा जो स्थित है, तो ओके तीर्थ है बावन गजा, ओके धर्मावलियों का, ओके ये जो है ये बावन, ओके बा, ओके बा, बावन, ओके बान बड़वानी में, ओके याद रखेंगे कहाँ पर है, बड़वानी में, सॉरी फॉर that. अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, मध्य प्रदेश में थोड़े से छाले मेरे को हो रहे हैं, इसकी वजह से थोड़ा सा जो है प्रोनाउंसिएशन करने में दिक्कत हो रहा है, सॉरी फॉर that, पूरे गले में छाले हो गए। ओके, मध्य प्रदेश की कौन सी जनजाति अपने को राजपूत मानती है? बहुत ही प्यारा सा सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर देंगे। क्वेश्चन फोर्टी टू है, तो यह जनजाति होगी, यह जनजाति होगी बेगा जनजाति से कहेंगे बेगा जनजाति। ओके, कौन सी जनजाति होगी? बेगा जनजाति अपने आप को राजपूत मानती है। ऑप्शन आएगा C is the correct. Madhya Pradesh के किस स्थान में मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगर बनाया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पर। देखिए हमारा एकमात्र अगर बात करें पचमढ़ी जो है हमारा एकमात्र हिल स्टेशन है, वहीं पर पचमढ़ी पर जो है धूपगढ़ पहाड़ी है सबसे ऊंची मध्य प्रदेश की 1350 मीटर की। और आपको भी ये बताना है कि मध्य प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जिसको पहला जिला था इसको पर्यटक राज के मतलब पर्यटक नगर बनाया गया है और ये जो है एक पर्यटक नगर है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर है 44, आंसर दीजिएगा, कमेंट करेंगे। ओके, तो यहाँ पर आएगा आंसर शिवपुरी, यहाँ पर हम भी रहते हैं भाई शिवपुरी में, ऑप्शन आएगा Shivpuri is the correct answer. Okay, चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, मध्य प्रदेश के सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी फसल बोई जाती है? मध्य प्रदेश के सर्वाधिक क्षेत्र में ऐसी कौन सी फसल है सबसे ज़्यादा बोई जाती है? क्वेश्चन 45 आंसर देंगे, कमेंट करेंगे। ओके, तो यहाँ पर जो आंसर हमें दिया हुआ है देखा जाए तो देखिए हम जहाँ पर किताबों के हिसाब से चले 45 की, तो यहाँ पर जो आता है हमारा आंसर वो धान आता है। क्या आता है? धान हम जो है बोई जाती है। ओके, किताबों के हिसाब से अगर बात करें तो देखा जाए तो यहाँ पर चना भी बोया जाता है, ओके, गेहूँ भी बोया जाता है, ज्वार भी बोया जाता है, और इसमें ऑप्शन में अगर आप सोयाबीन लगा देते तो सोयाबीन भी बोया जाता है, लेकिन आंसर किताबों के हिसाब से धान ही होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, मध्य मध्य प्रदेश रेलवे का मुख्य जंक्शन इटारसी मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इटारसी जो है किस जो है जिले में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 46 है, आंसर दीजिएगा। 46 हमारे पास है, तो 46 का जो आंसर आएगा वो आएगा होशंगाबाद में। ओके, क्या आएगा? होशंगाबाद आएगा। क्या आएगा? Option number C is the correct answer. क्या आएगा? Hoshangabad is the correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन, ओके, मालवा के पठार के अंतर्गत निम्न में से कौन शामिल नहीं है? मालवा के पठार में कौन नहीं आता है? कमेंट कर देंगे, आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर 47 है, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा देखिए सीध ओके सीधवाड़ा का पठार ये मालवा के पठार में आता है, झालवाड़ा का पठार ये भी आता है, सागर पठार ये भी आता है, तो भौ ओके भौट ओके भड़ूच जो है पठार जो है इसमें नहीं आता है। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा वह होगा ऑप्शन ए। ओके महाकालेश्वर का मंदिर कहाँ है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, महाकालेश्वर मंदिर अगर हम बात करें यहाँ पर एक एक मात्र दक्षिणमुखी जो है मंदिर हमारा है, शिवलिंग हमारा है, याद रखेंगे। और यहाँ पर ही कुंभ का मेला लगता है शिप्रा नदी पर। तो शिप्रा नदी कहाँ पर? उज्जैन में है। उज्जैनी अवंती से इसे जो है इसका पुराना नाम है अवंती। ऑप्शन जो आएगा हमारा आएगा, ऑप्शन आएगा A is the correct answer, Ujjaini या उज्जैन। ओके, कमेंट करेंगे। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के पूर्व में भोपाल राज्य को कब मिलाया गया था? मतलब भोपाल राज्य को मध्य प्रदेश से कब मिलाया गया? कमेंट करेंगे। क्वेश्चन 49 है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए, मध्य प्रदेश का जब गठन हुआ तभी जो है अगर हम बात करें तभी भोपाल को राजधानी बनाया गया। गठन कब हुआ था? 1 नवंबर 1956 को, तो भोपाल राजधानी उसी समय बन चुकी थी। तो ये नागपुर को हटाकर भोपाल राजधानी बन गई क्योंकि नागपुर महाराष्ट्र में चला गया। ऑप्शन आएगा यहाँ पर ओके ए। और नागपुर जो है जब भोसले जो है अब वहाँ पर जो है उनका जो है अप्पा राव जो है वहाँ पर जो है शासन कर रहे थे, ओके। और उसके बाद जो है वो हारने के बाद जो अंग्रेज़ों का हारने के बाद जो है उनका राज्य जो है अंग्रेज़ों के अंग्रेज़ों के अंग्रेज़ों को चला गया और उन्होंने चलाया। उसके बाद जो है लास्ट में अगर बात करें भारत आज़ाद हुआ, ओके, तो 1956 में इसे जो है एक अलग स्टेट बनाया गया, ओके। और स्टेट बनाने का और, और बात करें हमारे जो है जवाहरलाल नेहरू ने इनका नाम रखा, किसका, मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश, ओके। पहले इसे जो है मध्य भारत कहा जाता था, ओके। अगला क्वेश्चन, सेंट्रल प्रोविजन भी कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र कौन सा है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी हमारे पास आंसर दीजिएगा। तो ऑप्शन आएगा जलोढ़ मिट्टी का जो क्षेत्र हमारे पास है मध्य प्रदेश का उत्तरी और पश्चिमी भाग जो है, ओके। अगर हम बात करें उत्तर और पश्चिमी, ठीक है, जो उत्तर यहाँ पर जो अगर हम बात करें उत्तर पश्चिम जो वाला भाग है ये पूरा का पूरा जो है कैसा है हमारा जलोढ़ मिट्टी का है उत्तर पश्चिम भाग, ओके। तो चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, मध्य प्रदेश के किस जिले में मृदा अपरदन की सबसे आ, सबसे अधिक समस्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पर है। तो देखिए पहली चीज़ तो ये समझने की आपको करना चाहिए कि जो मृदा अपरदन होता है वो होता क्या है। मृदा अपरदन एक तरीके का क्या होता है, जब भी बारिश होती है, क्या होती है, जब भी बारिश होती है तो पान जो है कोई भी नदी जो है अपनी साथ जो है क्या ले बहकर ले जाती है, मट्टी कंकड़ पत्थर जो है बहा के ले जाती है। अब एक नदी है जिसका नाम है चंबल, क्या है, चंबल नदी है, ओके, चंबल नदी है। अगर बात करें बेतवा भी है, अगर बात करें चंबल सॉरी चंबल नदी है, जो चंबल नदी है और चंबल नदी महू से निकलकर यानी इंदौर के जो है जाना पास पहाड़ी से निकलकर तो ये निकलती है कि बांचू पॉइंट से, ये निकल कर क्या करती है यहाँ पर जो है आपका उत्तर उत्तर प्रदेश होते हुए होते हुए उत्तर प्रदेश में घुस जाती है। घुसने के बाद जो है यहाँ पर जो है भिंड मुरैना वाला जो स्थान जो है हमारा जो है भिंड मुरैना वाला जो स्थान पड़ता है वहाँ पर जाकर जो है खेतों में घुस जाती है और खेतों में क्या करती है मिट्टी पूरी की पूरी तरीके से ये बहा कर ले जाती है। और जब मिट्टी बहा कर ले जाती है वहाँ पर जो है जब पानी जब बारिश कम हो जाती है तो बड़े बड़े गड्ढे बन जाते हैं और उसको हम बिहड़ बोला जाता है। और उन बिहड़ों में क्या होता है कि पहले बोलते डाकू जो है वगैरह उसमें छुपते थे, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर अब क्या है कि जी इस चीज़ को यानी मिट्टी को कहाँ पर बहकर ले जाते थे, यमुना नदी में बहकर यहाँ पर ये ले जाते थे, ठीक है। अब क्या है ये इस, इस जब इसका आंसर तो हमें मुरैना मिल गया, लेकिन याद रखेंगे यहाँ इसको रोकने के लिए एक रन ओके सीडा और रंजात, ओके सीडा और रंजात, ओके सीडा और रंजात जो नाम की जो आ, जो एक आ, एक योजना है, ओके ये योजना है सीडा और रंजात एक योजना याद रखेंगे, मध्य प्रदेश की एक योजना है जो कि किस लिए चलाई गई थी, जो मृदा अपरदन होता है चंबल नदी से उसको रोकने के लिए चलाई गई थी। उसके जो है अध्यक्ष यहाँ पर इसके जो है देख रेख करते थे वो बी एस वाकणकर हैं, बी एस वाकणकर हैं, ओके। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो तो मैंने बता दिया है आपको, मुरैना होगा, मैंने नदी बता दी चंबल। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के वनों में सबसे अधिक पेड़ किसके पाए जाते हैं, सबसे अधिक जो है पेड़ जो है कौन से हैं हमारे मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर 52 है, तो ये आंसर आएगा साल के। हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है साल के जो है जो है पेड़ लगे, लगे हुए हैं, किसके साल के लगे हुए हैं। देखा जाए शीशम भी हमारे पास कुछ आम आ, कुछ है हमारे यहाँ पर, लेकिन शीशम इतना ज़्यादा नहीं, इतना साल है हमारे पर, तो साल ऑप्शन आएगा, C is the correct answer. बाकी हमारे पास देखिए तो आम तो बागों में लगे होते हैं, ओके। बाकी सागौन जो है कहीं कहीं पर है, ऐसा नहीं है सागौन नहीं है, कहीं कहीं पर सागौन है, ओके। और शीशम हमारे यहाँ पर और साल से पाए जाते हैं, ओके। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर क्वेश्चन 53 है, रानी लक्ष्मी रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ पर है, किस नगर में? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ओके। तो रानी लक्ष्मीबाई की अगर हम बात करें तो कमेंट कर दीजिएगा मुझे कहाँ पर है, ओके। तो जल्दी से आंसर देंगे, कमेंट करेंगे। रानी दुर्गावती की भी मैं बता दूंगा, लेकिन बहुत सारी जो है आपको बता दूंगा, लेकिन आपसे क्वेश्चन ये है कि अभी मैं एक एक क्वेश्चन करा रहा हूँ, अगर मुझे डिटेल में क्वेश्चन कराने हैं आपको मुझे कमेंट करना है कि कमेंट करिएगा कि प्लीज़ डिटेल में वीडियो कराइए, इनकी पूरी इन्फॉर्मेशन दीजिएगा। झांसी की रानी इंदौर में क्या है, इंदौर में होलकर्स हैं, शिवपुरी में क्या है, सिंधिया हैं, ग्वालियर में भी जो है काफ़ी हद तक जो है सिंधियाओं का ही जो है राज रहा, तो कमेंट करेंगे यहाँ पे, ओके। रानी लक्ष्मीबाई जो है इनकी समाधि कहाँ है, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि एग्जैक्ट जो है ओके ग्वालियर में होगी, और ग्वालियर में आप जाएंगे ओके तो ग्वालियर में आपको मिल जाएगी, ओके। और शिवपुरी जो है किसकी जो है समाधि है, तो ये कमेंट कर देंगे मुझे। देखिए इंदौर में तो आपको होलकर माता की जो है यहाँ पर जो है अहिल्याबाई होलकर की जो है मिल जाएगी, ओके समाधि, ओके राजवाड़ा पे। और ये बाड़े पर जो है आप जाएंगे, बाड़े से थोड़ा सा आगे पहले पड़ेगा यार, बात करें हम फूलबाग पर जो अगर बात करें तो फूलबाग पर एग्जैक्टली फूलबाग से पहले ही पड़ जाएगी इनकी समाधि जो है। अगर आप जाएंगे रेलवे स्टेशन से राइट है, राइट हैंड पे पड़ जाएगी, ओके। और शिवपुरी में ये तात्या टोपे की जो है क्या है समाधि है, ओके। तो मैंने तीनों की बता दी, बाकी चौथी जो है आपको झांसी के बारे में तो सबको जानकारी हो गई, ओके। अगला क्वेश्चन 53 है, 54 है, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र का नाट्य काठी है, नाट्य जो है काठी है कौन सा है, कमेंट करेंगे, ओके। आप अगर बात करें हमारे यहाँ पर जो खेल है वो अगर राजकीय खेल है वो हमें तक मैंने बताया नहीं, मलखम है, लेकिन नाट्य काठी जो हमारा जो है वो किस जगह का है, बुंदेलखंड, बघेलखंड, मालवा या निमाड़ है। क्वेश्चन 54 है, आंसर दीजिएगा। तो यह हमारा आएगा नाट्य, इसका काठी नाम है, ये जो है मालवा का है, याद रखें कहाँ का है, मालवा का है, ऑप्शन आएगा सी। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का एकमात्र गांजा उत्पादन जिला कौन सा है, तो ये कमेंट करेंगे, गांजा जो उत्पादन करता है वो कौन सा है, कमेंट करेंगे, ओके। क्वेश्चन नंबर 55 आंसर देंगे, इसका जो आंसर आएगा वह आएगा Khargone is the correct answer. क्या आएगा हमारा, Khargone is the correct answer, option number B is the correct answer, okay. चलिए, मध्य प्रदेश में स्थित खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया, कमेंट करेंगे। तो खजुराहो के मंदिर जो है पूरब, पश्चिम और दक्षिण तीनों में है, याद रखेंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मंदिर है, ओके। यहाँ पर जो है चौंसठ योगिनी मंदिर अगर बात करें तो चौंसठ योगिनी मंदिर सबसे आ, पुराना मंदिर है, ओके। तो कमेंट करेंगे ये कौन से जो है आ, शासक थे, इन्होंने जो है इसके इनका निर्माण कराया। इसके बारे में मैं बहुत पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा, लेकिन मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्वेश्चन का आंसर आएगा चंदेल शासकों के द्वारा इसको बनवाया गया था। किसके द्वारा? चंदेल शासकों के द्वारा जो है बनवाया गया था। अगले क्वेश्चन स्क्रीन पर है, कान्हा किसली किस वर्ष राष्ट्रीय उद्यान बना था? कान्हा किसली जो है किस वर्ष जो है राष्ट्रीय उद्यान बना था? क्वेश्चन फिफ्टी सेवन है, तो फिफ्टी सेवन का जो आंसर आएगा वह आएगा नाइनटीन फिफ्टी फाइव में। कब बना? उन्नीस सौ पचपन में से राष्ट्रीय उद्यान बना दिया गया। ऑप्शन आएगा C is the correct answer. Madhya Pradesh में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन क्या है? वेरी सिंपल क्वेश्चन, अगर आप रहते होंगे मध्य प्रदेश में तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। 58 का ऑप्शन आएगा नहरें। ओके, सिंचाई का माध्यम जो है नहरें हैं, और इसके बाद नलकूप हैं। ओके, फिर रहट तो यहाँ पर बंदी हो गए हैं, कुएँ भी हैं, तो रहट तो बंदी हो गए। ओके, अब तो नलकूप होगा कि ऑप्शन आएगा नहरें is the correct answer. Madhya Pradesh में पर्यटकों का प्रमुख आकर्षण का केंद्र खजुराहो के मंदिर निम्नलिखित में से किस जिले में है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, क्वेश्चन 59 है, चंदेलों के द्वारा बनाए गए। ओके, तो कमेंट कर देंगे। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 59 है, तो ये जो है बनवाया कि कहाँ पर है? छतरपुर में है। ऑप्शन आएगा B is the correct answer, Chhatarpur is the correct answer. Okay, Rewa Panna के तो जंगल फेमस है, याद रखेंगे, रीवा में सफेद शेरों के लिए फेमस है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सम्राट अशोक से संबंधित है? कौन सा राज्य था जो सम्राट अशोक से संबंधित था? क्वेश्चन में 60 है, तो ये राज्य रहेगा हमारा सांची। ओके, क्या रहेगा? सांची स्तूप जहाँ पर पाए जाएंगे सांची। सम्राट अशोक जो है याद रखेंगे, ये जो है बौद्ध धर्म को मानते थे और इन्होंने जो है इससे संबंधित जो है यहाँ पर जो है के मतलब सांची स्तूप बनवाए। दो तीन स्तूप याद रखेंगे, लोग वहाँ कहते हैं सांची सांची, एक्चुअल में ये तीन स्तूप हैं। ओके, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा ये आएगा, ऑप्शन आएगा D is the correct answer. Okay, Madhya Pradesh के आ, मध्य प्रदेश के किस राज्य में प्रदेश का उच्च न्यायालय स्थित है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, उच्च न्यायालय स्थित है। क्वेश्चन में 61 है, तो उच्च न्यायालय कहाँ पर है? कमेंट करेंगे। तो जबलपुर में जो है उच्च न्यायालय है, याद रखेंगे जबलपुर में क्या है? उच्च न्यायालय है। ओके, ग्वालियर में इसकी क्या है? खंडपीठ है, ग्वालियर और भोपाल में इसकी खंडपीठ है। ओके, तो ये जबलपुर में हाई कोर्ट है, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर आपका क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का सर्वाधिक प्रतिशत है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्रतिशत जो है अनुसूचित जनजाति जो है इसी जिले में रहती है। क्वेश्चन में 62 है, तो इसका आंसर आएगा Bhind is the, okay sorry, यहाँ पर जो आंसर आएगा क्वेश्चन नंबर हमारा 62 है, और 62 में हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा झाबुआ, भिंड नहीं आएगा, सॉरी झाबुआ आएगा। झाबुआ में एससी कैटेगरी के जो लोग हैं अनुसूचित जनजाति के आ, वे रहते हैं। ओके, चलिए S T, sorry S T है ना, एस सी, एस सी तो अगर बात करें एस अनुसूचित जनजाति का मतलब एस टी होगा, है ना, schedule caste, okay schedule tribe sorry. अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का एकमात्र यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ पर है? यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय मध्य प्रदेश में एकमात्र है और ये कहाँ पर है कमेंट करके बताइएगा कहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर 63 है, जिसका जो आंसर आएगा वो आएगा बुरहानपुर में। ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर 63 है हमारे पास, ये आएगा Burhanpur. Option number C is the correct. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 64 है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सोयाबीन क्षेत्र कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सोयाबीन क्षेत्र सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 64 है, आंसर दीजिएगा, कमेंट करेंगे। ओके, अगर एक चीज़ बताइएगा, सोयाबीन फैक्ट्री की बात करें, सोयाबीन प्लांट की बात करें, तो ये तो एक ओके आपका आएगा कहाँ पर, एक तो आपका उज्जैन आएगा। ओके ठीक है, उज्जैन आएगा। ओके, यहाँ पर फैक्ट्री है। ओके, अगर हम सोयाबीन की बात करें, उज्जैन और देवास सबसे ज़्यादा फेमस है। ओके, देवास और उज्जैन फेमस है। तो देवास उज्जैन कहाँ पर पड़ता है? मालवा में पड़ता है। तो ऑप्शन क्या आएगा? मालवा आएगा। Malwa is the correct answer. Okay, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? Very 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 easy question. Okay, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, कमेंट कर दीजिए। क्वेश्चन में सिक्सटी फाइव है, Pandit Ravishankar Shukla is the correct answer. क्या आएगा? Pandit Ravishankar is the is the correct answer. अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है? उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है, उत्तर से आती है, उत्तर से आती है, दक्षिण की ओर बह जाती है। कमेंट करेंगे, आंसर देंगे। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, आंसर दीजिएगा। थोड़ा सा मैप आपको ध्यान होना चाहिए, बिल्कुल क्वेश्चन आपको याद होगा। तो ऐसी नदी का नाम है केन, आपका आंसर आएगा। क्या आएगा? Ken is the correct answer. Okay, एकमात्र नदी है जो कि यहाँ से बहती है उत्तर से लेकर दक्षिण की ओर, Ken is the correct answer. निम्नलिखित में से कौन सा नगर चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है? तो मैंने पहले ही बता दिया है कौन सा नदी बसा हुआ है। यहाँ पर थोड़ा सा देखिए, अब एक चीज बताइएगा कौन सा बसा हुआ है, तो यहाँ पर बसा हुआ है क्वेश्चन में 67 है। तो क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन का जो, जो आंसर है वो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। क्वेश्चन यहाँ पर गलत है। ओके, कौन सा है? देखिए आप एक चीज़ बताइएगा कौन सा बसा हुआ है, तो देखिए मुरैना बिल्कुल बसा हुआ है, भिंड बसा हुआ है और मऊ से तो ये निकलती है, तो ये रतलाम जो है यहाँ पर बसा हुआ नहीं है। तो क्वेश्चन एक्चुअल में ये गलत है, क्वेश्चन होना चाहिए था कौन सा बसा नहीं है, तो रतलाम जो है यहाँ पर बसा नहीं है। ओके, बाकी सारे के सारे तीन बसे हैं, तो क्वेश्चन थोड़ा गड़बड़ हो गया है। ये कौन सा नहीं बसा है वो क्वेश्चन है, और यहाँ पर ऑप्शन मऊ, भिंड और मुरैना जो है बिल्कुल सही है, और नहीं बसा हुआ है वो रतलाम है। ओके, क्वेश्चन नंबर 68 है, मध्य प्रदेश में लोहा अयस्क उत्पादित करने वाला निम्नलिखित में से कौन सा जिला है? लोहा अयस्क जो है कौन सा जिला जो उत्पादित करता है? क्वेश्चन में 68 है, तो 68 का आंसर होगा Balaghat is the correct answer. Okay, Balaghat is the correct answer. Singrauli में अगर कहीं पे सिंगरौली हो तो वो मत लगाइएगा, सिंगरौली में जो है जो है कोयला पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कोयला पाया जाता है। ओके, इसे ऊर्जा राजधानी कहते हैं। बहुत भी कंफ्यूजन हो जाता है कि ऊर्जा राजधानी के चक्कर में। ओके, मध्य प्रदेश में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा नगर निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा नगर क्षेत्रफल की दृष्टि से? ओके, जनसंख्या, सॉरी जनसंख्या की दृष्टि से पूछा है, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे सबसे बड़ा नगर कौन सा है? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, क्वेश्चन में 69 है। ओके, जनसंख्या की दृष्टि से आपको बताना है, तो जनसंख्या की दृष्टि से अगर बात करें तो ये ऑप्शन आएगा सी। क्या आएगा? ऑप्शन आएगा C is the correct answer, Indore आएगा जनसंख्या की दृष्टि से। ओके, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, मध्य प्रदेश के सर्वाधिक अफीम उत्पादित करने वाला राज्य क्या है? अफीम यहाँ पर कहाँ पर होती है? तो मैंने ऑलरेडी बताया मंदसौर में अफीम जो है, ये क्वेश्चन दो बार आ चुका है इसी वीडियो में। तो मंदसौर में सबसे ज़्यादा जो है अफीम जो है उगाई जाती है। कहाँ पर अफीम जहाँ यहाँ पर उगाई जाती है। ओके, तो फ्रेंड ये वीडियो होती है सेवेंटी क्वेश्चन के साथ में खत्म, और सेवेंटी क्वेश्चन जो है लगभग सेवेंटी से लेकर फिफ्टी क्वेश्चन मैं अगली वीडियो में लेके आऊँगा, और ये मिलेगी कल आपको शाम को सात बजे ये वाली वीडियो मिलेगी, सेवन पी एम पर मिलेगी कल एक और इसी प्रकार की वीडियो। और इसके बाद में आपको ये जो आप जो अभी जो टाइम देख रहे हैं वो था इलेवन ए एम का, और इलेवन ए एम में हम जो कर रहे थे वो हम मैथ की वीडियो पहले कर रहे थे, आज जो है मिस हो गई मैथ की video, sorry for that. Okay, math की वीडियो कल से फिर से मिल जाएगी, और अभी जो है इसके टाइम पे हमने चेंज कर दिया थोड़ा सा, मैथ जो है आपको वो सेवन पी एम में मिल जाएगा। ओके, कोई दिक्कत अगला। ओके चलिए, तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और इस, आ, इसका पीडीएफ जो है telegram Group मिल जाएगा at the rate online free study पर। ओके, तो Online free Study पर जाकर एक बार जो है आप टेलीग्राम से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। Online free Study जो है ऐसे लिखना है आपको, online free study double Y study में लगाएंगे, ओके बाय लगाएंगे और आपका ज्वाइन हो जाएगा। ओके, तो thank you for watching this video, best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।